हेलो फ्रेंड्स, मैं priyanka Arya आप सबका आपके अपने चैनल let's start study में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए ctet एग्जाम के लिए evs pedagogy की क्लास लेके हूँ। जैसा कि आप सबको पता है कि आपके एग्जाम में ऑफिशियल सिलेबस दिया गया evs pedagogy के जो टॉपिक उन्हीं को आपको पढ़ना है, जिसमें आपका पहला टॉपिक है पर्यावरण अध्ययन। पर्यावरण अध्ययन में हमने पढ़ा कि पर्यावरण में पढ़ाना किस चीज़ का अध्ययन कराना है, तो बच्चों को किन चीज़ों का, किन विषयों का कराना है। कि जैसे मैंने आपको बताया था कि पर्यावरण के में क्या करते हैं हम, विज्ञान तथा सामाजिक विज्ञान दोनों के सम्मिलित रूप से शिक्षा प्रदान करते हैं। ये किसने बोला गया था? एनसीएफ ने बोला। और दूसरा टॉपिक है आपके अधिगम के सिद्धांत। अधिगम का तात्पर्य क्या होता है? सीखना। तो इस टॉपिक में आपने पढ़ा कि हमें बच्चों को जब सिखाना है तो कौन कौन से सिद्धांत, कौन से शिक्षा सूत्रों का, कौन से शिक्षण विधियों का प्रयोग करना है, ये सीखा हमने दूसरे टॉपिक में। और आपका तीसरा टॉपिक है विज्ञान व सामाजिक विज्ञान में संबंध व उनके क्षेत्र। जैसे आगे आपको पता है कि पर्यावरण के अंतर्गत हम क्या करते हैं, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान दोनों के सम्मिलित रूप से शिक्षा प्रदान करते हैं, फिर उसका एकीकृत उपागम के माध्यम से शिक्षा प्रदान करते हैं। तो ये आपने आपके थर्ड टॉपिक में पढ़ा। और आपका फोर्थ टॉपिक है कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के तरीके। तो आज हम आपका फोर्थ टॉपिक पढ़ेंगे पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के तरीके। अगर अभी तक आपने ये तीनों टॉपिक के वीडियो नहीं देखे तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट से जाके देख लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे क्या होगा कि हमारे चैनल पे आने वाले सारे वीडियो के आपको रेगुलर वे पे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के तरीके। तो आज हम पढ़ेंगे कि जैसे पर्यावरण के अंतर्गत हम क्या करते हैं, विज्ञान व सामाजिक विज्ञान के सम्मिलित रूप से शिक्षा प्रदान करते हैं। तो इसमें पढ़ेंगे एज अ टीचर जब हम बच्चों को ईवीएस पढ़ा रहे हो तो कौन से शिक्षण विधियों का, कौन से शिक्षण सूत्रों का, किन तरीकों से अपने शिक्षण को प्रभावपूर्ण रोचक बना सकते हैं, इस सब के बारे में आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि इस टॉपिक से आने वाले सारे क्वेश्चन को आप इजीली सॉल्व कर सकें। तो चलिए आज हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के तरीके। पहले आपको पता होना चाहिए पर्यावरण में आप किसकी किसकी शिक्षा उपलब्ध कराते हैं। तो पर्यावरण के अंतर्गत हम विज्ञान व सामाजिक विज्ञान के सम्मिलित रूप से शिक्षा उपलब्ध कराते हैं। कह रहे एक शिक्षक को शिक्षण कार्य करते समय छात्रों को पर्यावरण से संबंधित जानकारी व्यवहारिक रूप में प्रदान करनी है। व्यवहारिक रूप से तात्पर्य क्या, आपको उसे जो भी ज्ञान देना है, जिस भी चीज़ का ज्ञान देना है, उसको ऐसा ज्ञान देना है कि वो क्या करे, अपने जीवन में प्रयोग कर सकते, व्यवहार में ला सके। जब उस ज्ञान का बालक क्या करेगा, अपने जीवन से जोड़ सकेगा, जीवन में प्रयोग कर सकेगा, तो ज्ञान क्या हो जाएगा, उसका स्थायी हो जाएगा। क्योंकि इसमें कौन सा सूत्र का प्रयोग हो रहा है, करके सीखना, क्योंकि बालक करके सीखने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे आपको वृक्षारोपण के बारे में बताना है तो बच्चों को पहले दैनिक जीवन में उसका जो वृक्षों का महत्व उसके जीवन उससे समझाएंगे, तो बालक क्या करेगा, वृक्षों से अपने आप को जोड़ पाएगा, फिर वो वृक्षारोपण का महत्व समझ पाएगा। जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण या किसी और चीज़ के बारे में पहचाने तो पहले आप उसको बताना है कि बेटा आपके जीवन में जल का क्या योगदान है। तब उससे आप कह सकते हैं बेटा आप मॉर्निंग से लेकर शाम तक कितना पानी का प्रयोग करते हैं, क्या क्या करते हैं जल, अगर जल नहीं होगा तो आपकी कौन कौन सी क्रियाएं नहीं हो सकती। इन सब चीज़ों को जब समझाएंगे तो क्या करेगा, व्यवहारिक रूप से शिक्षा प्रदान करेगा। और जब व्यवहारिक रूप से उसे ज्ञान हो जाएगा तो जीवन में प्रयोग करना सीख जाएगा, जिससे उसका ज्ञान क्या हो जाएगा, स्थायी हो जाएगा। इसके अतिरिक्त शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए विभिन्न शिक्षण विधियों व शिक्षण सूत्रों का प्रयोग करते हैं। जैसे क्या होता है, आप शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए टीएलएम वगैरह का प्रयोग करते हैं। टीएलएम के साथ साथ क्या होता है, आपकी विधियाँ, आपके शिक्षा सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट होने चाहिए, क्योंकि आप किस विधि से बच्चों को पढ़ा रहे हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि जिस विधि से बच्चों के मतलब विषय वस्तु की प्रकृति को ध्यान में रख के मैं विषय वस्तु की प्रकृति जैसी हूँ उसी के अनुसार क्या करना है, शिक्षा विधियों का, शिक्षा सूत्रों का चयन करना है। तो चलिए हम पढ़ते हैं पर्यावरण शिक्षण की जो प्रमुख मुख्य विधियां होती हैं जिनका प्रयोग करते हैं पर्यावरण के शिक्षण करते समय, तो उनके बारे में अध्ययन करते हैं। तो पहले आपकी विधि विश्लेषण संश्लेषण विधि। तो हम पहले पढ़ लेते हैं विश्लेषण व संश्लेषण विधि एक दूसरे के पूरक है। आप कभी ये नहीं कह सकते कि विश्लेषण विधि ज़्यादा अच्छी है या संश्लेषण विधि ज़्यादा अच्छी है, ये दोनों क्या एक दूसरे के पूरक है। विषय वस्तु की प्रकृति के आधार पर हम क्या करते हैं, विधियों का चयन करते हैं, क्योंकि एक टीचर आपको पता होता है ना किस विधि को आप विश्लेषण विधि से अच्छे तरह समझा सकते हैं, किस विधि को संश्लेषण विधि। कई बार क्या होता है, विषय वस्तु की जैसी प्रकृति होती है वैसी ही विधियों का चयन करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं विश्लेषण विधि। विश्लेषण का सरल शब्दों में तात्पर्य क्या होता है, खंडों में तोड़ना, विभक्त करना। अगर विश्लेषण को सरल शब्दों में समझे तो किसी भी समग्र चीज को खंडों में तोड़कर विभक्त करके समझाना, वो आपका क्या होता है, विश्लेषण होता है। कह रहे हैं विश्लेषण विधि में किसी तथ्य या समस्या को खंडों में विभक्त कर देते हैं। अब जब खंडों में विभक्त कर देते हैं तो आप क्या करते हैं, अज्ञात से ज्ञात की ओर चलते हैं। अब अज्ञात से ज्ञात की ओर कैसे चलते हैं, जैसे मान लीजिए कोई प्लांट है, पूरा प्लांट है, ठीक है। अब आप बच्चे को क्या कर रहे हैं, फिर उसकी चीज़ों को खंडों में पहले उसको फूल दिखा, फूल के बारे में दिखा कि बेटा ये देखो फूल होता है, ये ऐसा होता है, फूल का रंग इसके लवक के कारण होता है, फूल में ये उपस्थित होता है, फूल में परागकण होता है, इस तरह से आप फूल के बारे में। फिर आपने उसको फल के बारे में समझाया कि बेटा फल ये होता है, ऐसा होता है। फिर पत्तियों के बारे में, फिर तनों के बारे में, फिर जड़ों के बारे में। पहले आपने क्या किया, प्लांट के जितने भी पार्ट है सबके बारे में अलग अलग उसे समझा दिया तो समझ गया। अब उसके बाद आपने क्या किया, सबको समराइज करके समग्र रूप से समझा दिया, तो ये क्या कर दिया आपने, जोड़ दिया उसको, तो ये क्या हो गया, संश्लेषण हो गया। विश्लेषण में आप क्या किया, उसको खंडों में तोड़ तोड़ के, क्या पूरा प्लांट एक बार समझाए तो हो सकता है बच्चा नहीं समझ पा रहा है, तो उसको क्या करें, एक दिन जड़ के बारे में समझा दी कि बेटा अगर मान लो पेड़ की जड़ ही कट जाए तो क्या होगा, तो बोलेगा पेड़ तो नहीं रह सकता। इस तरह से आपको खंडों में समझाना है, तो किसमें होता है, विश्लेषण विधि में।
और आपकी विश्लेषण विधि किस सूत्र पर काम करती है तो किससे? अज्ञात से ज्ञात की ओर। क्योंकि इसमें क्या होता है, उसको पहले अज्ञात चीज़ें क्या होगी, जैसे जड़ होगी, जड़ उसके लिए अज्ञात चीज़ होगी, फूल अज्ञात चीज़ होगी, लेकिन एक पेड़ जानते होगे कि हाँ ये पेड़ है, ये पौधा है, लेकिन उसके बारे में डिटेल से नहीं जानते हो। तो इसमें आप क्या करते हैं, अज्ञात से ज्ञात की ओर ले जाते हैं, किसमें? विश्लेषण विधि में। तो आपको विश्लेषण विधि को सामान्यतः याद रखना है। विश्लेषण विधि में क्या करते हैं, किसी भी तथ्य या समस्या को खंडों में विभक्त करके बच्चों को समझाते हैं, तो किसमें होता है? विश्लेषण विधि में। और आपकी विश्लेषण विधि क्या होती है? अज्ञात से ज्ञात की ओर चलती है। अब चलिए हम पढ़ते हैं संश्लेषण विधि क्या होती है। संश्लेषण विधि में खंडों से प्राप्त ज्ञान को जोड़कर समग्र रूप से समझाया जाता है। जैसे अभी मैंने बताया कि बच्चे को अपने जड़, पादप के फूल, पत्ती, तने, इनके बारे में अलग अलग समझाया। जब बच्चे को अलग अलग ज्ञान हो गया तो आप क्या कर सकते हो, उसको समराइज करके समझा दीजिए कि बेटा जड़ से क्या होता है, उसको पादप को स्थायित्व मिलता है, सहारा मिलता है। फिर तने क्या होते हैं, फल क्या होते हैं, फूल क्या होते हैं, उसको इसके बारे में आपने पहले खंडों में बता दिया था। अब आप उसको समराइज करके बता सकते हैं कि बेटा एक पेड़ होता है, पेड़ के भाग होते हैं जड़, तना। जड़ से क्या होता है, सहारा मिलता है। तने में क्या होता है, भोजन का प्रभाव होता है, भोजन का संवहन होता है। पत्तियों में क्या होता है, भोजन निर्माण में सहायक होती है, प्रकाश संश्लेषण किया। तो इसमें आप क्या कर रहे हैं कि जो ज्ञान खंडों से मिला था उसको समग्र रूप से समझा रहे हैं। और ये आपकी कैसे चलती है, ज्ञात से अज्ञात की ओर। इस पॉइंट को याद रखना। अब चलिए हम अगली शिक्षण विधि पढ़ते हैं, आपकी आगमन विधि। आगमन विधि, विश्लेषण संश्लेषण विधि, निगमन विधि, ये आपकी प्रमुख विधि है जो अक्सर एग्जाम में इनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। या अगर नहीं भी क्वेश्चन पूछे तो इन्हीं के बेस, इन्हीं के कॉन्सेप्ट के आधार पे आपके pedagogy के क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। अगला कह रहा है आगमन विधि में हम क्या करते हैं, तत्वों और गुणों को अवलोकन करके एक नियम का निर्धारण करते हैं। इन्होंने कहा कि आगमन विधि में हम क्या करते हैं, जो तत्व होता है, कोई भी गुण हो किसी वस्तु का जिसका आपको अध्ययन करना है, पहले आप क्या करते हैं उसका अवलोकन करते रहते हैं। अवलोकन करने के पश्चात एक निर्णय देते हैं। तो अर्थात आप क्या करते हैं, आगमन विधि में बच्चे को पहले उदाहरण दे के समझाते हैं, उसके पश्चात आप उसको क्या करते हैं, नियम बताते हैं। जैसे आप मान लीजिए बच्चे को क्या पढ़ाना है, ऊष्मा के बारे में पढ़ाना है, तो ऊष्मा के बारे में या तो आप ऐसा कर सकते हैं, पहले ऊष्मा की पूरी परिभाषा दे दीजिए, फिर ऊष्मा को उदाहरण दे के समझाइए, तो ये आपकी कौन सी हो जाएगी, निगमन विधि। लेकिन आगमन विधि में क्या करते हैं, आप पहले उसको उदाहरण दे के समझाइए। आप उसको एक रॉड दिखा सकते हैं कि बेटा रॉड को एक सिरा क्या करिए, गर्म करने लगे, और कुछ समय पश्चात आप देखेंगे स्टील की रॉड का दूसरा सिरा भी क्या होगा, गर्म होने लगेगा। तो उसे बता सकते हैं बेटा ऐसे क्यों हुआ, कैसे हुआ, ऊष्मा के संचरण के कारण। ऊष्मा का संचरण इन इन विधियों से होता है, जैसे चालन से, संवहन से, विकिरण से, ऐसे समझा सकते हैं। फिर आप क्या कर सकते हैं, जब आपने उसे उदाहरण देके समझा दिया कि बेटा ये देखो ऊष्मा है, इसके पश्चात आप क्या कर सकते हो, उसको ऊष्मा के बारे में सारे नियम बता सकते हैं कि ऊष्मा की ये परिभाषा होती है, ऊष्मा की ये गुण होता है। तो ये आपकी कौन सी हो जाएगी, आगमन विधि। आगमन विधि में आपको सिर्फ ये याद रखना है कि आगमन विधि में हम क्या करते हैं, पहले उदाहरण दे के समझाते हैं, उसके पश्चात उसके नियम बताते हैं।
अब चलिए हम पढ़ते हैं आगमन विधि में प्रयोग शिक्षण सूत्र होते हैं। आगमन विधि में जैसे विशिष्ट सामान की ओर शिक्षण सूत्र का प्रयोग करते हैं। विशिष्ट से सामान की ओर क्या है कि बालक को क्या होता है, पहले विशिष्ट चीज़ों का, विशिष्ट चीज़ क्या होती है जो बालक का अपना स्वयं का ज्ञान होता है, जो स्वयं उसका विशेष ज्ञान बना के रखता है उसका विशिष्ट होता है। उसी के आधार पर क्या करना है, उसको सामान्यीकरण। जैसे ऊष्मा, ऊष्मा की परिभाषा तो सबके लिए एक ही होगी ना, लेकिन ऊष्मा के बारे में अगर आप हर बच्चे से पूछेंगे तो हर बच्चा हो सकता है अलग अलग कहे। कोई कह सकता है ऊष्मा गर्म होती है, कोई कहेगा ऊष्मा ऊर्जा होती है, अलग अलग परिभाषा दे सकते हैं ना बच्चे। तो क्या होती है, बच्चों का विशिष्ट ज्ञान है, उन्होंने उसके बारे में विशिष्ट ज्ञान क्या प्राप्त किया। उसके बाद से सामान्य क्या होता है, जो एक सामान्यीकरण कर दिया आपने। तो आपको क्या करना है, हमेशा विशिष्ट से सामान्य की ओर जाना है। बच्चे का जो भी अपना विशिष्ट ज्ञान है उसके आधार पर उसको एक जो सार्वभौमिक नियम है, सामान्य नियम है, उसके बारे में ज्ञान कराना है। और चलिए हम पढ़ते हैं अगला शिक्षण सूत्र कौन सा है। अगला है ज्ञात से अज्ञात की ओर। ज्ञात क्या होता है, बच्चे को कुछ ना कुछ चीज़ें जो जानता है उसी को आधार मान के क्या करना है, उसे अज्ञात नई चीज़ों के बारे में सिखाने का प्रयास करना है। तो कौन सा शिक्षण सूत्र है यहाँ पे, ज्ञात से अज्ञात की ओर। जो कुछ भी बच्चा जानता है उसी को आधार मान के उसको कुछ नया सिखाने का प्रयास करना है। और आपका अगला शिक्षण सूत्र होता है स्थूल से सूक्ष्म की ओर। स्थूल से सूक्ष्म का क्या तात्पर्य है, जैसे बच्चे को कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट होंगे उसके लिए पहले उसको दिखाइए, प्रयोग करके दिखा सकते हैं, कुछ वैसे चीज़ें दिखा सकते हैं, फिर उसको उसके सूक्ष्म माइक्रो की तरफ लेके जाएं, पहले उसको उसका पूरा व्यवहारिक रूप में दर्शाएं, फिर उसको क्या करें, उसको सूक्ष्म रूप में ले जाएं। तो ये आपका कौन सा शिक्षण सूत्र होता है, स्थूल से सूक्ष्म की ओर। अब चलिए हम पढ़ लेते हैं आगमन विधि के गुण क्या होते हैं। जैसे आगे आपको आगमन विधि में पता है कि पहले क्या करते हैं, उदाहरण देते हैं, उसके पश्चात नियम समझाते हैं। तो इसके गुण क्या होते हैं, इसमें क्या होता है, बालक में आत्मविश्वास उत्पन्न होता है। क्योंकि आप मान लीजिए जैसे आपको क्या हुआ, किसी भी कंडीशन में नियम भूल भी गए, लेकिन आपने जो उदाहरण समझे होते हैं, जो इमेज समझी होती है, आपको आसानी से याद रहती है। इसलिए मैं अपने वीडियो में खुद आपको इमेज लगा के समझाने का प्रयास करती हूँ, नहीं तो उदाहरण दे के, जिससे क्या होगा कि मान लीजिए कभी आप इसके नियम रूल्स भूल भी जाते हैं, कोई चीज़ का थ्योरी भूल जाते हैं, फिर भी आपके माइंड में उदाहरण रहेगा और उदाहरण के आधार पर क्या होगा, जैसे आपके साथ ऑप्शन आएगा तो उस पर आप टिक लगा लेंगे। कि जैसे मैंने बताया कि आगमन विधि में क्या करते हैं, बच्चों को मैंने बताया कि ऊष्मा का उदाहरण, ऊष्मा का उदाहरण के लिए क्या कर सकते हैं, स्टील की रॉड का दिखा सकते हैं कि बेटा स्टील की रॉड को गर्म करने में एक सिरा गर्म हुआ, कुछ समय पश्चात क्या हुआ, उसका दूसरा सिरा भी गर्म आपको महसूस होने लगा। किसके कारण हुआ, ऊष्मा के कारण हुआ। अब जब बच्चे ऐसा प्रयोग करके सीखेंगे तो उसमें क्या होगा, आत्मविश्वास की भावना आएगी। भले वो क्या करेगा उस समय मान लीजिए थ्योरी नहीं भी याद होगा, फिर भी ऊष्मा को समझा सकता है।
तो जब बालक आसानी से समझा लेते हैं तो उसमें क्या होता है, आत्मविश्वास की भावना का विकास होता है। अगला क्या, रटने की प्रवृत्ति कम होती है। जब बालक स्वतः करके सीखता है, उस प्रयोग को देखता है कि इसको ऐसा किया गया, तो उसको क्या होता है, रटने की आवश्यकता नहीं होती। जैसे क्या होता है, आप मूवी वगैरह देखते हैं तो मूवी वगैरह क्या आप कभी रटने की कोशिश करते हैं, आपको स्वतः ही याद हो जाती है, क्योंकि क्या होता है उसमें विजुअलाइजेशन मेमोरी, हमारी माइंड में जो होता है विजुअलाइजेशन मेमोरी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जिस चीज़ को हम इमेज के थ्रू देखते हैं हमें आसानी से याद हो जाती है। अब उसमें बच्चे ने स्वतः करके सीखा है, अब जब बच्चा स्वतः करके सीख रहा है, उसको देख भी रहा है, तो उसमें क्या होगा, रटने की प्रवृत्ति कम होगी, वो आसानी से समझ जाएगा, समझ जाएगा तो उसको याद नहीं करना पड़ेगा। अगला क्या होता है, छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। जब बच्चे स्वतः करते हैं, प्रयोगों को करते हैं, तो उनके मन में अलग अलग बात आती, विचार आते हैं कि इसको ऐसे करेंगे तो क्या होगा, इसको इस परिस्थिति में क्या कर सकते हैं। तो क्या होता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। किससे, आगमन विधि से। लेकिन आपकी आगमन विधि क्या होती है कि हर परिस्थिति में उत्तम नहीं होती। जैसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें होंगी जिसको क्या कर सकते हैं आप उदाहरण के द्वारा नहीं समझा सकते। जैसे आप मान लीजिए पहाड़ का बनना, पहाड़ का बनना क्या आप उदाहरण देके समझा सकते हैं बच्चों को, या वहाँ पे ज्वालामुखी का फटना, ये आप नहीं समझा सकते ना। तो इसीलिए क्या होता है, ये सीमित विषय वस्तु के प्रकृति के आधार पर इसका चयन करना चाहिए। और ये क्या होती है, आपके प्राथमिक स्तर पे ज़्यादा उपयोगी होती है, क्योंकि प्राथमिक स्तर में बच्चों की क्या होती है, सोचने की क्षमता क्या होती है, मूर्त वस्तुओं के बारे में चिंतन कर सकते हैं, अमूर्त के बारे में आसानी से चिंतन नहीं कर पाती। इसीलिए क्या होता है, प्राथमिक स्तर में ये विधि ज़्यादा उपयोगी होती है। अब चलिए अगली विधि पढ़ लेते हैं, निगमन विधि। निगमन विधि के अंतर्गत क्या करते हैं, सामान्य नियम के आधार पर किसी विशेष परिस्थिति के लिए परिणाम निकाला जाता है। उन्होंने कहा कि पहले हम क्या करते हैं, सामान्य नियम के आधार पर विशेष परिस्थिति के लिए क्या करते हैं, परिणाम निकालते हैं। अर्थात इसमें क्या करते हैं, छात्रों को पहले नियम बताए जाते हैं, इसके पश्चात उदाहरण देके उनका अर्थ समझाया जाता है। जैसे आपने आगमन विधि में क्या किया था, पहले उदाहरण समझाया फिर नियम। लेकिन निगमन विधि में क्या करते हैं, पहले आप उसको नियम बता दीजिए कि बेटा इसका नियम ऐसा, फिर उसको उदाहरण दे के समझाइए। जैसे किसी भी चीज़ का, जैसे प्रकाश संश्लेषण है, प्रकाश संश्लेषण का पहले पूरा नियम बता दीजिए कि बेटा प्रकाश संश्लेषण क्रिया कैसे, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्लोरोफिल सहायक होता है। इस तरह से पहले आपने उसको नियम बता दिए, फिर आप धीरे धीरे खंडों में बता सकते हैं कि बेटा पत्तियों में क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, फिर सूर्य का प्रकाश मिलता है, फिर पादप क्या करते हैं, जल का अवशोषण करते हैं, खनिज लवण, इस प्रकार भोजन का निर्माण करते हैं। तो इसमें आप क्या करेंगे, पहले नियम बता देंगे, उसके पश्चात उदाहरण देख के समझाना है। अब चलिए पढ़ लेते हैं निगमन विधि के पद कौन कौन से होते हैं। कई बार आपसे एग्जाम में ऐसे पूछ सकते हैं कि निगमन विधि के पद कितने होते हैं। निगमन विधि के चार पद होते हैं। पहला क्या होता है, नियम, प्रयोग, निष्कर्ष, सत्यापन। कौन कौन से होते हैं, नियम, प्रयोग, निष्कर्ष, सत्यापन। नियम क्या होते हैं कि पहले आपने क्या किया, बच्चे को नियम बताया कि बेटा इस चीज़ का नियम यह है, इस चीज़ की थ्योरी ये है। उसके पश्चात आप क्या करते हैं, उसको प्रयोग करने का मौका देते हैं कि बेटा इसको करके सीखो, खुद करके देखने का प्रयास करो। जब प्रयोग कर लेते हैं तो फिर क्या करते हैं, बच्चा कुछ निष्कर्ष निकालता है कि नहीं इससे ये होता है, उससे वो होता है। अब निष्कर्ष निकाला तो अब जरूरी तो नहीं कि जो उसने निष्कर्ष निकाला वो सही भी है या गलत है। हो सकता है उसने जो निष्कर्ष निकाला वो सही हो, हो सकता है जो निकाला वो गलत हो। फिर उसके पश्चात आपको क्या करना है, उसका सत्यापन करना है कि बेटा सही है कि गलत है। ये क्या होते हैं, आपके निगमन विधि के पद होते हैं। तो अगर आपसे कभी पूछते हैं निगमन विधि के कितने पद होते हैं, तो निगमन विधि के चार पद होते हैं। पहला आपका कौन सा होता है, नियम, प्रयोग, निष्कर्ष, सत्यापन। ये आपके क्या होता है, निगमन विधि के चार पद होते हैं। अब चलिए हम आगे पढ़ लेते हैं। आगे आपकी क्या है, जैसे अन्वेषण या ह्यूरिस्टिक विधि। आपको जिससे पता है कि विश्लेषण और संश्लेषण ये भी दोनों क्या एक दूसरे के पूरक है। उसी प्रकार आगमन व निगमन विधि भी क्या दोनों एक दूसरे के पूरक है, क्योंकि आगमन में आप क्या कर रहे हैं, पहले उदाहरण देके नियम समझा रहे हैं और निगमन में क्या कर रहे हैं, नियम देके उदाहरण समझा रहे हैं। तो दोनों चीजें जब एक साथ करेंगे तो बच्चा आसानी से समझ जाएगा। आपने उदाहरण दे के नियम समझा दिया, अगर बच्चों को ऐसे नहीं आ रहा तो आप उसको नियम दे के उदाहरण समझा सकते हैं। दोनों में प्रोसेस तो हो रही है, बस सीक्वेंस का अलग है। तो इसलिए कहा जाता है आगमन और निगमन विधि दोनों एक दूसरे के पूरक है। अब चलिए अगली विधि हम पढ़ते हैं, अन्वेषण या ह्यूरिस्टिक विधि। इसको क्या बोलते हैं, खोज विधि भी कहते हैं। क्या कहते हैं, खोज विधि भी। अगर कहते हैं इस विधि के जन्मदाता कौन थे, तो आर्मस्ट्रांग थे। कौन थे, अन्वेषण या ह्यूरिस्टिक विधि के जन्मदाता थे आर्मस्ट्रांग। लेकिन इस विधि का आधार बनाया था इन्होंने हर्बर्ट स्पेंसर का एक कथन था। तो चलिए पढ़ लेते हैं हर्बर्ट स्पेंसर ने क्या बोला था। उस कथन के आधार पर आर्मस्ट्रांग ने अपनी इस नई विधि को दिया था। कि इस विधि का क्या नाम था, ह्यूरिस्टिक मेथड। हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा था कि बालकों को जितना संभव बताया ना जाए और जितना अधिक संभव खोजने को प्रोत्साहित किया जाए। हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा कि बालक को जितना भी संभव हो सके उसे कुछ भी बताया ना जाए, मतलब उसको समझाया ना जाए, उसको रटाने की कोशिश न की जाए, बल्कि जितना अधिक संभव हो जाए उसे खोजने को, मतलब स्वतः करके सीखने दीजिए, जिससे बालक क्या करे, नवीन ज्ञान का निर्माण करेगा, स्वतः खोजने का प्रयास करेगा। इन सब के लिए बालक को क्या करना है, प्रोत्साहित करना है। अब चलिए पढ़ते हैं अन्वेषण विधि में क्या होता है। अन्वेषण विधि के अंतर्गत कहते हैं बालकों का समझ एक प्रकार का ऐसा वातावरण प्रस्तुत करते हैं जहाँ पे स्वयं प्रयासों से नए तत्वों को, नई जानकारी की, नए ज्ञान की खोज कर सकता है। जैसे कि आपको एनसीएफ में भी कहा गया कि एक टीचर को क्या करना है, सुगमकर्ता की भूमिका का निर्वाह करना है। सुगमकर्ता का तात्पर्य क्या होता है, एक ऐसा वातावरण उपलब्ध कराना है जहाँ पे क्या करे बच्चा स्वतः सीखने का प्रयास करे। आपको सिर्फ ऐसा वातावरण उपलब्ध कराना है कि जहाँ बच्चा सीख सके।
ये किसमें होता है? अन्वेषण विधि में भी क्या करना है, आपको वातावरण उपलब्ध कराने का प्रयास करना है, जहाँ बच्चे स्वतः सीखें, आपको सिर्फ उनका सहयोग प्रदान करना है। और इस विधि का मुख्य उद्देश्य क्या होता है अन्वेषण विधि का? बालक में खोज प्रवृत्ति का विकास करना। जब बालक में खोज प्रवृत्ति का विकास हो जाएगा तो स्वतः सीखने का प्रयास करेगा। जैसे आप मान लीजिए आपने जैसे ctet का फॉर्म भरा होगा, आपके अंदर स्वतः ही विकास वो हो गया ये भावना कि हमें ctet का एग्जाम क्वालिफाई करना है, पढ़ाई करनी है। इसके लिए आप स्वतः वीडियो सर्च करते होंगे, किस चैनल से पढ़े, किससे समझ में अच्छे से आ रहा है, कौन से हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ा रहे हैं, ऐसा तो नहीं जो हम पढ़ा रहे हैं बिना सिलेबस का हो। इसीलिए आपको क्या करते हैं, ऑफिशियल सिलेबस देखते रहते हैं कि आपके सिलेबस का पार्ट है कि भी कि नहीं कि नहीं है, ऐसा तो नहीं आप किसी अदर स्टेट के टेट का भी सिलेबस पढ़ रहे हैं। इसी तरह से जब बालक को आप इसमें रुचि उत्पन्न हो जाएगी, उसको ऐसा वातावरण प्रदान करेंगे तो स्वतः खोज प्रवृत्ति का विकास करेगा, स्वतः ज्ञान का निर्माण करने लगेगा। अब चलिए पढ़ लेते हैं अन्वेषण विधि के पद कौन कौन से होते हैं। तो अन्वेषण विधि के आपके मुख्यतः पांच पद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पहला आपको होता है समस्या की उपस्थिति। आपको जैसे भी खोज विधि का विकास करना है, बालक में नवीन ज्ञान का विकास करना है, तो आप क्या करेंगे, पहले तो उसका सामने समस्या होगी तभी तो आप नया कुछ सोचने का, उसका हल ढूंढने का प्रयास करेंगे। तो पहले क्या करना है, समस्या। अब आपने जब आपने क्या किया होगा, अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया होगा, तो आपके सामने समस्या वही होगी ना कि मुझे टीचिंग एग्जाम में जाना है तो क्या करूँ। ऐसा तो है नहीं कि आपने बीएससी करने के बाद बोला कि नहीं मुझे टीचिंग एग्जाम में जाना है, मैं एमएससी कर लूँगा, ऐसा तो नहीं कर सकती। उस टाइम पे आपने सोचा होगा नहीं मुझे बीएड बीटीसी ये सब करना है, या किसी और दूसरे सोच में तो आपने नहीं कहा होगा कि मुझे टीचर बनना है, एमबीए करना है। आपके सामने समस्या आई ना कि आपको टीचर बनना है, तो उसी के आधार पे तो आपने अपने उसका कोर्स का चयन किया कि नहीं मुझे बीएड करना है कि बीटीसी करना है कि डीएलएड करना है या कुछ और करना है। तो पहले आपके सामने समस्या आई, उस समस्या को आपने चयन किया कि इसमें हमें क्या करना है। उसके पश्चात तथ्यों की खोज की, फिर आपने क्या होगा, तथ्यों की खोज करना प्रारंभ किया कि बीएड ज़्यादा अच्छा है कि बीटीसी कि एमएड की, मतलब कुछ और चीज़ें, कौन ज़्यादा अच्छा है, कौन सी चीज़ें हम कर सकें। तो फिर आपने क्या किया, तथ्यों की खोज की, फिर आपने देखा कि इसका कोई स्कोप है कि नहीं है, ये सब आपने क्या किया, तथ्यों की खोज की। तथ्यों की खोज कब की, जब आपके सामने कोई समस्या आई। और तीसरा क्या होता है, परिकल्पना का निर्माण। फिर आप क्या करते हैं, एक परिकल्पना का निर्माण करते हैं कि मैं इस तरह से पढ़ूंगा, ऐसे करूंगा, इतने अच्छे नंबर लाऊंगा, इस तरह से तैयारी करूंगा। ये क्या क्या आपने माइंड में एक परिकल्पना बनाई। अब उस फिर क्या हुआ, परिकल्पना का परीक्षण करते हैं कि उसका फिर परीक्षण करते रहते हैं कि नहीं हम ऐसा कर रहे हैं कि नहीं, धीरे धीरे करते रहते हैं। ऐसे बच्चों के सामने जब समस्या आती है तो उसका पहले समस्या आती है, फिर उसके खोज करते हैं, फिर परिकल्पना का निर्माण करते हैं। परिकल्पना के निर्माण के आधार पर मतलब क्या करते हैं, एक नियम बनाते हैं, एक योजना बनाते हैं कि इस आधार पर काम करना है।
फिर क्या करते हैं, जो योजना उनकी सफल हो रही कि नहीं इसका परीक्षण भी करते रहते हैं। फिर आप लास्ट क्या होता है, नियमों का निर्धारण। जब आपका पूरा सीक्वेंस सही चलता रहता है तो आप क्या करते थे, एक नियम का निर्धारण। जैसे आपने बीटीसी पूरा या डीएलएड या बीएड जो भी किया होगा कंप्लीट कर लिया, तो आपने नियमों को निर्धारण किया, नहीं मैंने ये कर लिया, अब मुझे क्या करना है, टेट किसी भी स्टेट का टेट होगा ये क्वालिफाई करना है, सी टेट क्वालिफाइड करना है, उसके बाद केवीएस वगैरह क्वालिफाई करना है, फिर मुझे टीचर बनना है। तो ये आपने कर लिया, नियमों का निर्धारण कर लिया। उसके पश्चात क्या होगा, आप एक निर्धारण कर लेंगे तो मुझे इससे, इसके चैनल के द्वारा, इस, इस बुक के द्वारा, इसके माध्यम से पढ़ाई करनी है और ctet का एग्जाम क्वालिफाई करना है या कोई और एग्जाम। तो ये सब आपने क्या कर लिया, नियमों को निर्धारण। ये आपकी कौन सी विधि है, अन्वेषण विधि है। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं भ्रमण विधि के बारे में। भ्रमण का सरल शब्दों में तात्पर्य क्या होता है, घूमना। क्या होता है, घूमना। जैसे आप देखते हैं स्कूल से भी क्या होता है, टूर वगैरह जाते हैं, तो कौन सी विधि, भ्रमण विधि है। भ्रमण विधि का में सबसे ज़्यादा इसका रूसो का योगदान था। आपको पता है रूसो ने एक नारा भी दिया था, कौन सा, प्रकृति की ओर लौटो। ये नारा किसने दिया था, रूसो ने। रूसो ने कहा था कि बालक को भ्रमण द्वारा शिक्षा देना चाहिए, क्योंकि रूसो कहते हैं कि बालक को अब घर में कक्षा में पुस्तक पढ़वा के बुनियादी शिक्षा नहीं दी जा सकती। उन्होंने कहा कि आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं, जैसे बुक पढ़ा दीजिए, किताबें पढ़ा दीजिए घर में कक्षा में, लेकिन उसको फील तो नहीं आएगा। जैसे आप मान लीजिए बर्फ़ पहाड़ों के बारे में पढ़ा रहे हैं, तो पहाड़ों को देख के जो फील आएगा वो तो आप किताब से नहीं मिल सकता। बर्फ़ के बारे में पढ़ा रहे, स्नो के बारे में पढ़ा, तो उसकी जो ठंडक होगी वो महसूस तो नहीं कर सकता बच्चा, उसके बारे में सिर्फ पढ़ सकता है। इस तरह से रूसो ने कहा कि जैसे आपको भूख लगी तो आप क्या करें, एक डिश बनाने की वीडियो देखते रहें या बुक पढ़ते रहे, तो आपकी भूख तो नहीं शांत होगी। उसके लिए क्या करना होगा, आपको खाना बनाना होगा। इसी प्रकार रूसो कहते हैं कि बच्चे को बुनियादी शिक्षा दे नहीं सकते, आप उसको पढ़ा सकते हैं ज्ञान, लेकिन वास्तविक ज्ञान, व्यवहारिक ज्ञान क्या होगा, प्रकृति के समीप जाके होगा। तो रूसो कहते हैं भ्रमण करा के क्या करते हैं, वस्तुओं को स्वाभाविक ज्ञान प्राप्त कर सकता है। जैसे आपको बच्चों को पेड़ के बारे में पढ़ाना है तो क्या करें, उसको पेड़ के पास लेके जाइए। रूसो ने कहा कि वहीं पर उसको देखिए कि बेटा ये देखो इसके नीचे जड़, अगर ये जड़ ही हट जाएगी तो क्या होगा, या कुछ और चीज़ें हैं। लेकिन ये विधि क्या होती है, उपयुक्त बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ों की तो आप भ्रमण द्वारा शिक्षा दे सकते हैं, लेकिन हर टॉपिक के क्या हो सकते हैं, भ्रमण के द्वारा शिक्षा नहीं हो सकती। लेकिन कहा क्या, अगर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके आप भ्रमण के द्वारा शिक्षा दे सकते हैं तो उसको भ्रमण के द्वारा शिक्षा देने का प्रयास करें। लेकिन भ्रमण क्या आपका अनौपचारिक न हो कि सिर्फ औपचारिकता पूरी करे, बल्कि क्या होना चाहिए, तथ्यात्मक होना चाहिए। जैसे आप बच्चे को किसी प्राचीन मंदिर, जैसे मान लीजिए ताजमहल दिखाने लगे या किसी और चीज़ को, तो आपको वहाँ दिखाने लगे तो बच्चों के पास कम से कम एक डायरी और पेन जरूर होना चाहिए, इस चीज़ को याद रखना। उसने जो देखा उसके बारे में को अपने अनुभव लिखते रहे, तो उसी टाइम उसको समझाने का भी प्रयास करना है कि बेटा ये बनवाया किसने था, शाहजहाँ ने अपनी पत्नी मुमताज महल के बारे में। उसी टाइम उसको मुगल वंश के बारे में थोड़ा बहुत बताएंगे, जिससे क्या होगा, स्टोरी के रूप में अच्छे से समझ भी जाएगा और वो ज्ञान का निर्माण स्वयं कर लेगा।
इस तरह से जब भी अगर कोई वक्त में मतलब आवश्यकता पड़ती है तो आप भ्रमण विधि का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप सबको भी पता है क्या होता है, स्कूल से टूर वगैरह जाते रहते हैं, लेकिन वहाँ पे क्या करना है, उसे तथ्यात्मक रूप से शिक्षा उपलब्ध करानी है। अगली विधि हम पढ़ते हैं समस्या निवारक विधि। समस्या निवारक विधि क्या होती है, पर्यावरण शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि होती है। और इस विधि का आधार इन्होंने किसको बनाया था, आर्मस्ट्रांग की ह्यूरिस्टिक विधि को। जिससे पता है कि आर्मस्ट्रांग ने अपनी ह्यूरिस्टिक विधि का आधार किसको बनाया था, हार्वर्ड स्पेंसर का एक कथन था, जिसमें उन्होंने क्या कहा था कि बालकों को जितना संभव हो जाए कम बताया जाए और जितना संभव उन्हें स्वतः करने का प्रयास करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जितना संभव उसको ज्ञान देना नहीं बल्कि ऐसा वातावरण उपलब्ध कराना जहाँ स्वयं सीखने का प्रयास करें। और समस्या निवारक विधि का आधार किसको बनाया गया, आर्मस्ट्रांग की ह्यूरिस्टिक विधि को। इसमें क्या किया गया, कक्षा में विद्यार्थियों के सम्मुख समस्या प्रस्तुत की जाती है जिनका हल विद्यार्थियों को करने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। जैसे आप देखते हैं कि आपके एनसीईआरटी की बुक में क्या होता है, प्रोजेक्ट वगैरह दिए होते हैं या और भी होती है, जैसे बूझो तो जाने, पहेली, या आपके दोनों एनसीईआरटी बुक में चलते रहते हैं। उसमें कहा जाता है कि इस तरह से समस्या आने पे आप क्या करेंगे। जैसे आपने एनसीईआरटी के बुक में पढ़ा होगा, जैसे मैंने आपको ईवीएस की थ्योरी पढ़ा रहे थे तो उसमें होता है कि अगर ऐसी कंडीशन होगी तो बच्चे क्या करेंगे, इस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं तो उनके सामने समस्या रखी है, उनका हाल जानने की कोशिश करिए और उनका ऐसा वातावरण उपलब्ध कराइए जहाँ क्या स्वतः समस्याओं का समाधान निकालने का प्रयास करें। और समस्या जो होनी चाहिए, प्रत्येक समस्या एक दूसरे से संबंधित होनी चाहिए, जिसका क्या हो निका-, निवारण करने के लिए विद्यार्थी अपने अनुभव का, बालकों की तर्क क्षमता, उनकी क्षमता, उनकी योग्यता, उनकी रुचि के आधार पर आपको क्या करना है, समस्या का चयन करना है। इस चीज़ को याद रखना है। इस तरह से आज हमने इस टॉपिक को कंप्लीट किया। ठीक है, हमारे चैनल पर ctet एग्जाम के लिए सीडीपी की क्लासेस चल रही हैं। इसके अलावा हिंदी pedagogy की थ्योरी कंप्लीट हो चुकी है क्लासेस, मैथ pedagogy की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं, ईवीएस की थ्योरी क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है और आपको पता है evs pedagogy की क्लासेस चल ही रही है। इसके अलावा हमारे चैनल पर ctet एग्जाम के लिए जूनियर लेवल की साइंस की क्लास चल रही है और बहुत जल्द हम इंग्लिश pedagogy की क्लासेस भी स्टार्ट करने जा रहे थे तथा हिंदी ग्रामर की भी। इस तरह से आप ये सारी क्लासेस देखते रहिए और अगर ये वीडियो हमें हेल्प आपको हेल्पफुल लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दूसरे फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो के पीडीएफ फॉर्म में नोट्स चाहिए तो हमारा Telegram channel let's start study को सर्च करके ज्वाइन कर ले। वहाँ पे आपको टेलीग्राम में सारे पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिल रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, और अगर इसी तरह से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन के जो होते हैं अपने फेसबुक पेज पे, जिसकी लिंक आपको दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा वैसे भी आपको चैनल में लिंक दी है, तो जाके हमारे फेसबुक पेज को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे क्या हो रहा है, हम डेली डेली बेस पे क्वेश्चन डालते रहते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। Okay friend, thank you for the watching my video.